तो स्टुडेंस दिस सल्मावानी, सो एज पर लॉक्ट उन्वी आर गिविग ओनलाइन क्लासेज तो हमारा सेकेंड उनिट हमने स्टार्ट किया था सेकेंड यूनिट का हमने मेजरिंग टूल्स, कटिंग टूल्स और मार्किं टूल्स तक हमने पढ़ा था आज हम पढ़ेंगे नीडल्स के बारे में नीडल्स भी दो दरख की होती हैं एक तो जो वाली नीडल्स जिससे हम यूजुली हाथ से स्टेचिंग करते हैं दूसरी हो गई सिविंग मशिन नीडल्स तो नीडल्स के पार्ट्स के बारे में हमने पढ़ना है इस session में आपने needles और thread जो आपका topic है ये बोलता है कि needles की कई किसमें हैं जैसे एक हम सबसे बहला discuss करेंगे hand sewing needles hand sewing needles का इस्तमाल किया जाता है usually embroidery करने के लिए इन needles को design किया गया होता है different जिस तरीके का आपने काम करना है उसी हिसाब से जैसा आपका काम है उसी के हिसाब से आप needle भी चूज करोगे जैसे कि sharp medium length फाली needles का आप इस्तमाल करते हो जो heavy weight heavy कपड़ा हो जो fabric जो हो उसका काफी weight हो उसके बाद ये जो hand sewing needles इनके भी किसमें होती है यहां पर mention है यहां पर यह देखो आप मिलिनेर निडल शार्प निडल एंड बिट्वीन निडल तो जो मिलिनेर्स निडल होती है यह टकिंग के लिए इस्तमाल होता है टकिंग का मतलब होता है आपके जिससे हम देख से हाथ से आप शिलाई करते हो तो वह जो एक एकस्टी चाहता आप उसको टक बोलते हो अच्छा उसके बाद यह जो मिलिनेर्स निडल होती है यह जादा तर एविलेबल होती है यह जो निडल होती है अलग-अलग size की available होती है यूजवली जो small size की निडल होती है उसका size होता है 9 और जो heavy size की निडल होती है उसका size होता है 18 तो आप hand saving needles को select करते हो depend करता है आप किस किसम का काम करते हो ठीक है फिर उसके बाद जो हम इसके कुछ different parts को discuss करेंगे जैसे यह हो गया point stem and edge यह hand saving needles के different parts के अलग-अलग नाम है point, stem and eye point जो बोलेंगे जो बिल्कुल tip होती है आपकी निडल की उसको हम point बोलेंगे उसके बाद point के थोड़ा सा उपर जो इसका portion है थोड़ा मोटा है उसको हम stem बोलेंगे और needle eye जिसको थोड़ा hole जैसा बना होगा उसको needle eye वो जिससे हम दागा पास करते है यूजूली जो हम घरों में needle use करते हैं उसके hole से हम दागा निकालते हैं और tip से हम tip को हम insert करते हैं फाबरिक में जब हमने कोई stitching करनी हो कि उसके बाद आ जाती है जो सिविंग needle है सिविंग needle के parts के बारे में हम discuss करते हैं सिविंग needle थोड़ी अलग अलग किसम की होती है दो पिक्चर से यहां पर यह first और दूसरी second अब हम इसके parts के बारे में discuss करेंगे सबसे पहला हो गया बट उसके बाद शेंक उसके बाद शोल्डर फिर ब्लेड लॉंग गूरू शॉर्ट गूरू निडल आई स्कार पॉइंट और टिप अब हम इसको one by one discuss करेंगे तो सिर्विंग निडल के कई सरे parts होते हैं उसके लगलग नाम है जैसे first one हो गया बट, second one shank, third one shoulder, fourth one blade, fifth one long groove, sixth one short groove, seventh needle eye, eighth scar, ninth point and tenth tip अब हम इनको one by one discuss करेंगे पहले आपको इनकी फोटो दिखा देते हैं कि यह दिखने में कैसे होते हैं आपको याद रहेगा यह देखिए scarf कहां पे हम बोलते हैं, किस चीज़ को बोलते हैं middle eye कहां पे है, blade कहां पे है, shank, button, short groove, point, tip first picture आप जो देख रहे हो यहां पे यह first picture है, यह हो गया आपका blade, यह हो गया आपका shank, कि आप second picture में देख रहे हो जो needle का front portion होता है, यह वाला, यह इसका tip हो गया, यह point हो गया, यह eye हो गया, जहां से आप धागा निकालते हैं, यह short groove हो गया, यह ज्यादा सिविंग मिशीन का needle है, उसके बाद scarf, needle eye के ओपर वाला portion, scar, long groove, short groove, ठीक है, ओके चलिए, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर भी एक picture है, इसको भी आप देख लीजिए, हाँ जी, तो butt किसको कहते हैं, जो needle का उपर वाला हिस्सा जो होता, उसको butt बोलते हैं, आप वापस आप वीडियो को reverse करके देख सकते हो, picture में, और आपकी book में भी है, बट जो होता है, जो हमारी needle का bottom edge जो होता है, उसको हम butt बोलते हैं, यह अलग-अलग shapes का ही, इसकी कोई particular shape नहीं, यह pre-determined shaped है, और butt का roll क्या होता है, कि हम इसको needle bar में insert करते हैं, उसके बाद आपका आजाता है, shank, shank जो होता है, जो flat portion होता है, निडल का, उसको हम shank बोलते हैं, यह चोड़ा होता है, अगर needle के दूसरे parts को देखा जाए, उनसे ज़्यादा width पे ज़्यादा होता है, और यह needle को sport provide करता है, उसके बाद shoulder आज portion होता है, वहाँ से और लेके shank के बीच वाला portion present होता है, it is present between blade and shank, यह shoulder का काम क्या होता है, जब आप insert करते हो fabric को में needle को, तो उसकी वज़े से कि यह friction को कम करता है, और hole जैसा बना लेता है, fabric में, तो blade, next आपका blade है, blade जो है needle का सबसे longest portion होता है, it is the longest part of needle present from shoulder से लेकर needle eye तक का जो हिसा होता है, उसको blade कहते हैं, उसके बाद आपका needle hole है, जो सुराक जैसा होता है needle पे, जहां से हम thread को pass करते हैं, उसको हम needle hole बोलते हैं, it holds needle, needle thread, इसका काम होता है कि यह धागे को पकड़े र मदद करता है stitches में, loop to create loop, so, आज के lecture में इतना ही